चैप्टर सेकंड का जो कैप्सूल है वो तो छोटा सा ही है। कैसे कि इस चैप्टर में एमसीक्यूज हैं और वन लाइनर क्वेश्चन है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एमसीक्यूज के लिए तो आप समझ गए लाइव टेस्ट, इसके लिए तो आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ लाइव टेस्ट देना है और वो फिर उसके बाद में वन लाइनर यानी अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न इसके बाद बस। तो वन लाइनर के मैंने लगभग टॉप मोस्ट 40 क्वेश्चन आपके लिए सिलेक्ट किए, मात्र 40 क्वेश्चन है एक एक लाइन के, मतलब आपको 20 मिनट भी नहीं लगेगी। एक क्वेश्चन को 30 सेकंड दे देना, फटाक से पढ़ लोगे, फिर कभी टाइम मिले फिर पढ़ लेना, आराम से तैयारी हो जाएगी, ज़बरदस्त चैप्टर की तैयारी हो जाएगी। क्योंकि वन लाइनर अगर ब्लूप्रिंट के आपके हिसाब से तो आप समझ गए होंगे बिल्कुल शानदार तरीके से। वैसे भी चैप्टर में से छोटे क्वेश्चन आएंगे, लाइव टेस्ट लेते ही कैप्सूल ज़बरदस्त असर कर जाएगा। चैप्टर वन जरूर कोल्ड वॉर और थोड़ा सा बड़ा था क्योंकि मैंने पांच बड़े क्वेश्चन जानबूझ के लिए थे कि आपको लिखने के तरीका भी सीखो कि किस हिसाब से बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, वो पूरा पैटर्न भी जानो और किस हिसाब के क्वेश्चन आ रहे हैं, कैसे आए थे, इसलिए मैंने थोड़ा सा बनाया प्रॉपर तरीके से और ये भी प्रॉपर तरीके से। बस ये छोटा सा कैप्सूल और ले लेना आज ही, तो ये अपने दो चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे ज़बरदस्त तरीके से। स्टार्ट करते हैं दो ध्रुवीयता का अंत, the end of bipolarity, world polity, विश्व राजनीति का ये चैप्टर है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखो, उन्नीस सौ नवासी में नाइनटीन एटी नाइन में गठित उस घटना की पहचान कीजिए जिसके कारण दूसरी दुनिया का पतन तथा शीत युद्ध की समाप्ति हुई। आंसर क्या होगा? पूर्वी जर्मनी की जनता द्वारा बर्लिन की दीवार को गिराना, ये वही घटना थी जब शीत युद्ध की समाप्ति हुई। जबरदस्त आंसर है ना। अब एग्जाम में आप कैसे लिख के आ सकते हो, इसको थोड़ा बड़ा चढ़ा के लिख सकते हो। कैसे कि उन्नीस सौ वहां से पूरी लाइन लिख सकते हो कि उन्नीस सौ नवासी में घटित हुआ घटना, ऐसे लिखना, उन्नीस नाइनटीन एटी नाइन में घटित हुआ घटना पूर्वी जर्मनी के द्वारा बर्लिन गिराना थी, ऐसे थोड़ा सा बड़ा चढ़ा के लिखते हो, जिसके कारण, ऐसे लिख देना जिसके कारण ये सब हुआ, ठीक है ना, थोड़ा बढ़ा के लिख देना। यानी कि identify events occurred in nineteen eighty nine due to the which second world collapsed, the cold war ended. तो pulling down of the Berlin Wall by people of East Germany, ये मेन कारण था। बर्लिन की दीवार कब खड़ी की गई, यानी बर्लिन इरेक्टेड तो कब, तो डेट लिख देना, सीधी डेट लिख दो। बर्लिन दीवार सन नाइनटीन सिक्सटी वन, उन्नीस सौ इकसठ में खड़ी की गई थी। बर्लिन की दीवार किस बात का प्रतीक थी, किसका सिंबल थी, तो वह थी कि बर्लिन की दीवार पूंजीवादी और साम्यवादी दुनिया के विभाजन की दीवार थी। इस तरफ पूंजीवाद, इस तरफ साम्यवाद, समझ गए, दो डिवाइडेशन था, इस तरफ कैपिटलिस्ट और इस तरफ कम्युनिज्म, ठीक है, कम्युनिस्ट ये वर्ल्ड था, ये उनकी सिंबल थी। फोर्थ, उन्नीस सौ सत्रह की रूसी क्रांति क्यों हुई? अब बातें दो हैं, रूसी क्रांति कब हुई तो आप कहेंगे उन्नीस सौ सत्रह में हुई, फिर मैं पूछूं कि क्यों हुई, दोनों मिक्स एक साथ याद हो जाएगा। तो उन्नीस सौ सत्रह की रूसी क्रांति पूंजीवादी व्यवस्था के विरोध में हुई, ठीक है, यानी कि the Russian revolution of nineteen seventy took place in opposition of the capitalist system, capitalist system का ओपोज किया था। समाजवादी सोवियत गणराज्य कब अस्तित्व में आया, तो वो आया था उन, देखो समाजवादी सोवियत गणराज्य रूस में हुई थी उन्नीस सौ सत्रह की क्रांति, ठीक है, उसकी समाजवादी क्रांति के पश्चात अस्तित्व में आया था। यानी कि socialist Soviet republic came into existence after the Russian revolution of nineteen seventy, ठीक है। छठा, बोल्शेविक कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? व्लादिमीर लेनिन थे। Who was the founder of the Bolshevik communist party? Vladimir Lenin थे उसके, ठीक है, ये हो गया।
1917 की रूसी क्रांति के नायक कौन थे? व्लादिमीर लेनिन थे, ठीक है। Who was the leader जिसे कहेंगे 1917 की, तो कौन थे? व्लादिमीर लेनिन थे। मार्क्सवाद के असाधारण सिद्धांतकार का नाम बताइए, यानी कि name the extraordinary propounder of Marxism, तो वो भी व्लादिमीर लेनिन थे। फिर 1917 की रूसी क्रांति पूंजीवादी व्यवस्था के विरुद्ध देश आदर्शों और समाज की जरूर जरूर से प्रेरित थी। तो ध्यान रखना, आंसर लिखो 1917 की, ऐसा सीधा वन वर्ड में नहीं लिख के आना एग्जाम में। 1917 की रूसी क्रांति पूंजीवादी व्यवस्था के विरुद्ध समाजवाद के तो समाजवाद के आदर्शों और समता मूलक समाज की जरूर जरूर से जरूरत से प्रेरित थी, ठीक है, जरूरत से प्रेरित थी, रहे लिख देना, ये हो गया। यानी कि the Russian revolution of 1970 was inspired by inspired by तो हो जाएगा socialist ideals and against the capitalist system and the need for an equitable society, ठीक है, समता मूलक समाज। ये है नौ क्वेश्चन। दसवां, सोवियत राजनीतिक प्रणाली की दूरी क्या थी? तो उसकी दूरी थी कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है, मतलब कि मेन एक्सिस कौन था? वो था सोवियत रिपब्लिक सिस्टम, जिसके सॉरी वो कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक, कम्युनिस्ट पार्टी थी, ठीक है ना। अगला, सोवियत राजनीतिक प्रणाली किस विचारधारा पर आधारित थी? साम्यवादी विचारधारा पर थी, यानी कि जो the Soviet political system was based on ideological of communism पर बेस्ड थी। ऐसे दो क्षेत्रों की पहचान कीजिए जिनमें सोवियत संघ पश्चिमी देशों की तुलना में पीछे था। तो तकनीक और गुणवत्ता के मामले में थोड़ा सा पीछे था, टेक्नोलॉजी और क्वालिटी के मामले में थोड़ा सा पीछे था। बारह क्वेश्चन हो गए। तेरहवां देखो, सोवियत संघ कितने गणराज्यों में मिलकर बना था? तो फिफ्टीन गणराज्यों में, ठीक है, फिफ्टीन रिपब्लिक में मिलकर बना था। यानी write the name of republic which was the success successor of the Soviet Union. तो सॉरी सॉरी ये तो थर्टीन है ना, ये तो रशिया हो गया, ये थोड़ा आगे पीछे हो गया, ये ये हो गया जाएगा ना। थर्टीन इंग्लिश फोर्टीन में है। The Soviet Union was made up fifteen republic, ठीक है। अगला था सोवियत संघ के विघटन के पश्चात उसके उत्तराधिकारी गणराज्य का नाम, सक्सेसर का नाम था रशिया, बिल्कुल। सक्सेसर कौन था? तो नेक्स्ट सक्सेसर रशिया ही था। ये आपका थर्टीन क्वेश्चन हो जाएगा। और पंद्रहवां, सोवियत संघ ने अफगानिस्तान में कब हस्ताक्षर किए? तो वो किए थे सन nineteen seventy nine. Which when did the Soviet Union intervene in Afghanistan? तो इन 1979 में। ये हो गया अपने फोर्टीन क्वेश्चन। पंद्रहवां देखो, पंद्रह हो गए क्या? हाँ फिफ्टीन हो गए, तो थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन हो गए, ठीक है। सिक्सटीन देखो, मिखाइल गोर्बाचेव ने सोवियत संघ में सुधार हेतु क्या क्या प्रयत्न किए? तो मिखाइल गोर्बाचेव ने देश के अंदर आर्थिक राजनीतिक सुधारों एवं लोकतंत्रीकरण की नीति का संचालन किया। What efforts the Mikhail Gorbachev make to reform the Soviet Union? तो Mikhail Gorbachev made efforts to implement economic political reforms and the policy of de, uh, demo, uh, sorry democratization in the Soviet Union, ठीक है ना। सत्रहवां, सोवियत संघ के विघटन में केंद्रीय भूमिका किसने निभाई थी? बोरिस येल्त्सिन ने निभाई थी, ठीक है। Who played a central role in the disintegration of the Soviet Union? तो मेन थे बोरिस येल्त्सिन। अठारहवां क्वेश्चन, सोवियत संघ में उन्नीस सौ इक्यानवे में हुए तख्तापलट की घटना का विरोध बोरिस येल्त्सिन ने क्यों किया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोरिस येल्त्सिन ने सोवियत संघ में उन्नीस सौ इक्यानवे में तख्तापलट की घटना का विरोध साम्यवादी दल के कट्टरपंथियों द्वारा विरोध करने तथा जनता द्वारा पुराने साम्यवाद दल को के तौर तरीकों का विरोध करने के कारण ही किया था। यानी कि Boris Yeltsin condemned the 1991 coup in the Soviet Union because, because of the opposition of the headline sorry hardliners in the Communist Party to uh, liberalize to economy and public opposition to the working of the old Communist Party. ये मेन कारण था कि जनता द्वारा पुराने साम्यवाद दल के तौर तरीकों का विरोध करने के कारण इन्होंने भी किया था, येल्सिन ने भी किया था। ठीक है, उन्नीसवां, सोवियत संघ के पतन का प्रमुख कारण क्या था? तो राजनीतिक, सोवियत संघ की राजनीतिक आर्थिक संस्थाओं की अंदरूनी कमजोरी सोवियत संघ के पतन का सबसे प्रमुख कारण थी। ठीक है, यानी give the main cause of collapse of the Soviet Union, the inherent weakness of political economic institutions of the Soviet Union was main cause of its collapse. Baltic गणराज्य कौन कौन से थे? एस्टोनिया, लताविया, लिथुआनिया, ये तीन बाल्टिक थे। मैंने हालांकि सब लाइव टेस्ट में बता रखा है। ठीक है, एस्टोनिया, लताविया और लिथुआनिया। ठीक है, फिर मिखाइल गोर्बाचेव ने आर्थिक एवं राजनीतिक सुधार हेतु किन किन नीतियों को अपनाया? तो पेरेस्ट्रोइका यानी पुनर्रचना, ग्ला ग्लासनोस्त यानी कि खुलेपन की नीति। ठीक है, दोनों हिंदी मीडियम वाले भी एज इट इज याद रखना, इफेक्ट डालना है, आंसर में जान डालनी है। क्या? पेरेस्ट्रोइका यानी कि पुनर्रचना, ग्लासनोस्त यानी कि खुलेपन की नीति, दो। ठीक है, यानी इंग्लिश में तो सेम रहेगा, पेरेस्ट्रोइका यानी कि रिकंस्ट्रक्शंस और ग्लासनोस्त यानी कि ओपन्स और ट्रांसपेरेंसी, जिसे हम खुली अर्थव्यवस्था कह सकते हैं। ठीक है, ये हो गई इक्कीस। बाईसवां, रूस के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन थे? बोरिस येल्त्सिन थे। सोवियत संघ का अंत कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यानवे, पच्चीस दिसंबर 1991 को ये जो है एग्जिस्ट खत्म हो गया। और सोवियत संघ के विघटन के समय राष्ट्रपति कौन थे? मिखाइल गोर्बाचेव थे। प्रेसिडेंट कौन थे उस टाइम पर? When was the president of Soviet Union at the time of its disintegration of Soviet Union? तो उस टाइम थे मिखाइल गोर्बाचेव। ठीक है, ये हो गया ट्वेंटी फोर। पच्चीसवां, सोवियत संघ का अंतिम राष्ट्रपति कौन था और कितने समय के लिए बना? तो सोवियत संघ का अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव था और गोर्बाचेव का कार्यकाल उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा। ठीक है, तो who was the last president of the Soviet Union and what was his tenure? Mikhail Gorbachev was the last president of Soviet Union और his office from 1985 1991। Soviet संघ के विघटन का अंतिम और सर्वाधिक तात्कालिक कारण क्या था? राष्ट्रीयता एवं संप्रभुता के विचारों का उदय, ये मेन था। What was the ultimate and most immediate reason for the disintegration of the Soviet Union? The emergence of the ideas of nationalism and sovereignty. शीत युद्ध के अंत के प्रथम सॉरी प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। तो शीत युद्ध के अंत के बाद विश्व एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय हो गया। यानी कि what was the main consequence of the end of Cold War? तो the end of Cold War result in the emergence of a unipolar global system. ये सत्ताईस क्वेश्चन हो गए अपने कंप्लीट। अट्ठाईसवां देखो, दूसरी दुनिया के पतन का एक परिणाम बताइए, शीत युद्ध के दौर के संघर्ष की समाप्ति। एक तरीके से अगर वन मार्क्स में पूछे ना कि write and consequence of the collapse of second world, तो the end of conflict of the cold war era, इसका मतलब दूसरी दुनिया भी खत्म और शीत युद्ध भी खत्म। सोवियत संघ के विघटन के बाद रूस के किस तरह, रूस ने किस तरह की अर्थव्यवस्था को अपनाया, तो सोवियत संघ के विघटन के पश्चात उसके राजनीतिक उत्तराधिकारी रूस ने उत्तरा सॉरी वो उदारवादी अर्थव्यवस्था को अपनाया, ठीक है। और रूस में निजीकरण की प्रक्रिया के फलस्वरूप तेज गति से विकास भी हुए, यानी कि what kind of economy did Russia adopt after the disintegration of the Soviet Union? तो after the disintegration of the Soviet Union, its political successor Russia adopt a liberal economy, ठीक है, लिबरल इकोनॉमी अपनाया। और प्राइवेटाइजेशन को थोड़ा सा लिख देना भाई, प्राइवेटाइजेशन, ठीक है, प्राइवेटाइजेशन को भी थोड़ा सा उन्होंने अप्लाई किया जहां जहां पर हो सकता है। तीसवां, शॉक थेरेपी का मेन शाब्दिक अर्थ क्या है? आघात पहुंचाकर उपचार करना। What is the literal meaning of shock therapy? The literal meaning of shock therapy, give treatment for an ailment by using shock, यानी कि इसको मैं थोड़ा सा ऊपर सरका देता हूँ मैं आपके, ठीक है, यानी कि थोड़ा सा ऊपर देख लो इसको, यहाँ हाँ समझ में आ जाएगा, यानी स्टनिंग ब्लो और इंड्यूसिंग ट्रॉमा, ठीक है, ये एज इट इज इंग्लिश हो जाएगी परफेक्टली, ठीक है। फिर एक तीसवां देखो, शॉक थेरेपी के परिणाम स्वरूप सोवियत खेमे का प्रत्येक राज्य किस अर्थतंत्र में समाहित हुआ, तो वह था सारा का सारा पूंजीवाद अर्थतंत्र में, मतलब पूरा के पूरा कैपिटलिस्ट हो गए वो सब के सब, ठीक है। In which economic system were all the states of Soviet bloc integrated as a result of the shock therapy? तो is the capitalist economic system, सब कैपिटलिस्ट बन गए। बत्तीसवां, शॉक थेरेपी के किसी एक परिणाम को उजागर कीजिए, तो शॉक थेरेपी से संपूर्ण रूस के क्षेत्र की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई थी। शॉक थेरेपी का बड़ा अपने पढ़ा था ना कितना नुकसान हुआ था, तो पूरी अर्थव्यवस्था, पूरी इकोनॉमी खत्म हो गई थी, किसकी? संपूर्ण रशिया की। तो shock therapy destroyed the economy of the entire former Soviet republics, या फिर ऐसा मान लीजिए पूरा जो रूस का क्षेत्र मान लो, यानी कि यहाँ लिखा है ना अपने रूस का क्षेत्र, या तो संपूर्ण रूस का क्षेत्र बोल दो, या फिर आप बोल सकते हो फॉर्मर सोवियत रिपब्लिक, यानी कि जो पहले का भूतपूर्व है, भूतपूर्व सोवियत गणराज्य, हिंदी में लिख सकते हो आप भूतपूर्व सोवियत गणराज्य। पूर्व सोवियत संघ का कौन सा गणराज्य गृह युद्ध की चपेट में आ गया, यानी which republic of the former Soviet Union remained in the throes of an extended civil war, ठीक है, वो था तजाकिस्तान। तजाकिस्तान जो था वो सिविल वॉर के चक्कर में पड़ गया, वहां पर सिविल वॉर की स्थिति बन गई। थर्टी फोर, ताजिकिस्तान में हुआ गृह युद्ध, ठीक, तजाकिस्तान बोल दो चाहे तजाकिस्तान या ताजिकिस्तान, ठीक है, क्या नाम है हिंदी में, हाँ ताजिकिस्तान ही, सॉरी। तो ताजिकिस्तान में हुआ गृह युद्ध कितने वर्ष तक चलता रहा और ये कब समाप्त हुआ? उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के पश्चात उसके एक गणराज्य ताजिकिस्तान में गृह युद्ध दस वर्षों तक चलता रहा और ये गृह युद्ध दो हज़ार एक में समाप्त हुआ।
The civil war in Tajikistan continue the for ten years from 1990 to 2001। इसने शॉर्ट में लिख दिया, आप चाहो तो लिख सकते हो it continue to till 2001, ठीक है। और फिर भारत और रूस का सपना किस प्रकार के विश्व का था? बहुध्रुवीय विश्व का। शॉर्ट में लिखा है, आपको एग्जाम कैसे लिखना है कि भारत और रूस का सपना बहुध्रुवीय विश्व का था, ऐसा पूरा बढ़ा चढ़ा के लिखना है, ठीक है। What kind of world do India and Russia dream of, तो बताओ मल्टीपोलर वर्ल्ड। छत्तीसवां, शीत युद्ध काल के दौरान भारत की सोवियत संघ के साथ अधिक दोस्ती का कोई एक कारण उजागर कीजिए। तो सोवियत संघ ने भारत को सार्वजनिक क्षेत्र में भिलाई, बोकारो और विशाखापट्टनम जैसे इस्पात कारखानों और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल जैसे मशीनरी संयंत्रों के लिए आर्थिक तथा तकनीकी सहायता प्रदान की थी। किसने? सोवियत संघ ने भारत को, इसलिए भारत सोवियत संघ के नजदीक गया या फिर हमारे दोनों के बीच में दोस्ती हुई। Soviet Union help India India general during the cold war in various fields in various ways, this is why Indian, ये भी कारण है, ठीक है, ये भी कारण। इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश में आंसर मैंने उसको अलग लिखा है, आप चाहो तो इंग्लिश मीडियम वाले इसके ट्रांसलेट कर लेना भाई, ठीक है, बहुत ईजी है, दोनों मिला के भी लिख सकते हो। आपको पता है कि जब ये मैंने अपनी बुक में ही लिखा हुआ था, दोनों ही बातें बुक में लिखी हुई, लेकिन अच्छा आंसर दोनों का ही। क्या हिंदी मीडियम वाले भी चाहो तो ये लिख लेना, वरना ये भी जोड़ सकते हो कि सोवियत संघ ने जब शीत युद्ध चल रहा था उस दौरान हमारी हेल्प की थी, और जब कहते हैं ना मुश्किल घड़ी में जो हमारा ऐसा साथ देता है उसके हमेशा वही अपना होता है। तो चाहो तो इंग्लिश मीडियम वाले भी इसके ट्रांसलेट करके ये लिख लेना, क्योंकि मैंने इसमें एग्जाम्पल भी डाल दिए हैं, या फिर ये दोनों ही आंसर आपके करेक्ट हैं। सैंतीसवां, भारत रूस मैत्री की किस एक विशिष्ट विशेषता का उल्लेख कीजिए, किसी भी एक का। तो भारत रूस मैत्री की विशिष्ट विशेषता यह है कि भारत की विदेश नीति का रूस के प्रति झुकाव है, ये बड़ी खास बात है। Mention one special feature of Indo Russian friendship. तो Indo Russian relation do not make it obligatory for India to abstain from building good relation with other countries including the USA, ठीक है। हालांकि ये थोड़ी इंग्लिश में थोड़ा सा अलग आंसर लिखा हुआ है, एज इट इज लिखना चाहते हो उसको भी चेंज कर सकते हो कि हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो रशिया की तरफ थोड़ी झुकी हुई है, दोनों ट्रांसलेट करके लिख सकते हो, वैसे ये भी ठीक है। रूस तथा भारत दोनों द्वारा दी गई परिकल्पना के अनुसार बहुध्रुवीय विश्व की किसी एक विशेषता को उजागर कीजिए, ठीक है। तो क्षेत्रीयता और अधिक जगह मिले, ये हमारा था कि regionalism should be accord more importance, यानी कि क्षेत्रीयता को अधिक जगह मिले, मतलब कि जो भी जहाँ की लोकेलिटी है, जो जहाँ की संस्कृति है, कल्चर, उसको वहीं पर ज़्यादा मतलब रखा जाए, नहीं कि वो वहाँ खत्म हो या फिर कहीं बाहर जाए। थर्टी नाइन, सोवियत संघ इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कौन सी थी? सोवियत संघ की गराज सेल किसे कहते हैं? पूर्वी सोवियत संघ के सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों को अपना अनाप शनाप कीमतों पर निजी कंपनियों को बेचने बेचने को उसके इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कहा गया, ठीक है। यानी कि the sale of public sector industries of the former Soviet Union to private companies at throwaway prices है, थ्रो मतलब भूंगड़ू के रेट में बेचा गया, has been called the biggest carousel in its history. मैंने वन मार्क्स में आपको बहुत अच्छे से लाइव टेस्ट में लिखवा भी रखा है। सोवियत प्रणाली को दो विशेषताएं लिखो, अच्छी खास बातें। Write two main feature of the Soviet system. तो सोवियत प्रणाली की धुरी कम्युनिस्ट पार्टी थी, अर्थव्यवस्था योजनाबद्ध और राज्य के नियंत्रण में थी। The axis of Soviet political system was the communist party और the economic was planned and under the control of the state. ये चालीस क्वेश्चन में लिखे हैं। देखो वैसे तो लाइव टेस्ट में ये मोस्टली चैप्टर कवर हो जाएगा, लेकिन फिर भी ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनका लिखने का तरीका आना चाहिए और खूब सारी बातें ऐसी जो नई भी हैं, कुछ डिफरेंट भी है, इसलिए ये चालीस क्वेश्चन भी देख लेना और लाइव टेस्ट भी देना है। और फिर से जब एक साथ पांच पांच चैप्टर के जोड़े में होंगे तो मैं इस चैप्टर से और क्वेश्चन जोड़ने वाला हूँ, इसलिए सभी टेस्ट देने हैं, पहले चैप्टर वाइज देने हैं, फिर पांच पांच वाले देने हैं। ये आप ही के लिए मेहनत की जा रही है, ज़बरदस्त तरीके से शानदार रगड़ाई कर दो, बहुत तगड़ी मेहनत कर लेना, तभी परसेंटेज यूँ टपकेंगे नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है, वरना नहीं बनेंगे। इसलिए मेहनत फुल करना, ठीक है। सभी को एग्जाम बहुत अच्छे होंगे, चिंता मत करो। God bless you, all the best, okay.